क्लास टेन का एक्सरसाइज 3.4 का क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड नंबर हम लोग समझेंगे। Solve the following pair of linear equation by the elimination method and substitution method. ये इन सब क्वेश्चन को क्या करना है कि एलिमिनेशन और सब्सटीट्यूशन दोनों मेथड से सोल्व करने हैं, ठीक है। तो फर्स्ट इक्वेशन इसका क्या दिया हुआ है, three x minus five y equal to four, यह इक्वेशन फर्स्ट हो गया। सेकेंड इक्वेशन है nine x, nine x equal to two y plus seven है, तो टू वाई इधर लेकर आएंगे तो क्या हो जाएगा, nine x minus two y equal to seven हो जाएगा। ये हमारा इक्वेशन सेकेंड हो गया। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि इस यहाँ पे वाई वाले टर्म को कटाना है तो इस वाले टू से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे वन में, और इस वाले फाइव से इस, इस, इस वाले फाइव से इक्वेशन सेकेंड में हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो टू से इसमें करेंगे तो टू से फर्स्ट वाले में मल्टीप्लाई करने का मतलब ये हो गया कि प्रत्येक टर्म में हमको मल्टीप्लाई करना होगा। तो टू थ्री जा सिक्स एक्स हो जाएगा, टू फाइव जा टेन और वाई है तो वाई लिख लेंगे, टू फोर जा एट। उसी तरह से सेकेंड वाले में हमको क्या करना है, इस वाले फाइव से जो वाई का कोफिशिएंट है उसी कोफिशिएंट से अनदर इक्वेशन में मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि ये इक्वेशन वन में इसका कोफिशिएंट फाइव है तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे इक्वेशन टू में। तो टू में करेंगे फाइव से तो क्या आएगा, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव एक्स है तो एक्स लिख लेंगे। टू वाई को फाइव में करेंगे तो माइनस ये क्या हो जाएगा टेन वाई, सेवन को फाइव में करेंगे तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव हो गया, ठीक है। इसको क्या करना है हमको कि माइनस करना है, ठीक है, घटाना है। क्यों? क्योंकि y का जो देख रहे हैं यहाँ पे क्या है, साइन दोनों में इक्वल साइन है, बराबर साइन है, एक समान साइन रहे तो क्या करते हैं, घटाते हैं, तो इसलिए यहाँ पे माइनस हम लोग कर रहे हैं। तो सबका साइन चेंज होगा, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, और प्लस है तो माइनस, इससे ये कैंसिल हो जाएगा। फोर्टी फाइव एक्स में से माइनस करेंगे सिक्स एक्स तो क्या आएगा माइनस में thirty nine x equal to हो जाएगा थर्टी फाइव में से एट माइनस करेंगे तो ट्वेंटी सेवन, और बड़ा जो है उसका साइन माइनस है, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं एक्स इक्वल टू, ये मल्टीप्लाई में था अब डिवाइड में आ जाएगा, ये हमारा माइनस माइनस कैंसिल हो गया, ये मल्टीप्लाई से डिवाइड में आ जाएगा तो क्या हो जाएगा twenty seven divided by thirty nine, तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन और थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन हो जाएगा, तो नाइन डिवाइडेड बाई थर्टीन, यह हमारा एक्स का वैल्यू निकल गया। तब यहाँ पे लिखेंगे putting the value of x in equation first, first वाले इक्वेशन में अगर रखते हैं हम तो फर्स्ट वाला इक्वेशन क्या है, three x minus five y equal to four है, तो थ्री मल्टीप्लाई एक्स के जगह पे क्या है नाइन डिवाइडेड बाई थर्टीन, इसका वैल्यू रख देंगे।
तो minus five y equal to four. इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन डिवाइडेड बाई क्या हो गया, थर्टीन हो गया, माइनस फाइव वाई जैसे था वैसे लिखेंगे और फोर जैसे था वैसे हम लोग लिख लिए। माइनस में five y equal to four पहले से है, लिख दिए लिख दिए यहाँ पे, ये प्लस में है तो इधर जाके माइनस हो जाएगा। इसको सोल्व सोल्व करेंगे तो एलसीएम थर्टीन आएगा, इसके नीचे एक है, इसका एलसीएम निकाले वन और थर्टीन का थर्टीन हो जाएगा, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू और ट्वेंटी सेवन को वन में करेंगे ट्वेंटी सेवन, माइनस करने पे क्या आएगा हमारा ट्वेंटी फाइव और डिवाइडेड बाई क्या है पहले से थर्टीन है। अब ये क्या हो जाएगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हो गया, तो ऊपर क्या हुआ फाइव और ये साइन हमारा हो गया माइनस और डिवाइडेड बाई क्या हो गया थर्टीन। तो इस तरह से ये y का वैल्यू निकल गया। तो लिख सकते हैं hence x equal to nine divided by thirteen, y equal to minus five divided by thirteen, ये x और y का वैल्यू हो गया। अब इसी क्वेश्चन को क्या करना है कि बाई सब्स्टिट्यूशन मेथड से सोल्व करने हैं। तो फर्स्ट इक्वेशन देख लेंगे क्या है, three x minus five y equal to four है। सेकेंड इक्वेशन है हो जाएगा nine x minus two y equal to seven, ठीक है। तो इसमें देखते हैं क्या कि फर्स्ट वाले इक्वेशन को लेकर हम लोग चलेंगे, लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। तो फ्रॉम इक्वेशन वन से देखें तो क्या है, three x minus five y equal to four हो गया। यहाँ से एक्स वाले का वैल्यू निकालना है तो थ्री एक्स लिख लिए यहाँ पे, माइनस में फाइव वाई इधर जाके प्लस हो जाएगा तो फोर प्लस फाइव वाई, ये मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड हो जाएगा, यानी एक्स इक्वल टू क्या हो गया four plus five y divided by three, equation third मान लेंगे। अब यहाँ से क्या करेंगे, putting the value of x in equation second, first वाले से निकाले तो सेकेंड में हम लोग रखते हैं, ठीक है। सेकेंड इक्वेशन क्या है हमारा, तो nine x minus two y equal to seven है, तो नाइन मल्टीप्लाई एक्स के जगह पे ये वाला वैल्यू हम लोग यहाँ पे रख लेंगे, ठीक है, four plus five y divided by three और माइनस टू वाई बराबर क्या है यहाँ पे सेवन है, तो ये कटेगा थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टाइम्स कट जाएगा तो थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन वाई और माइनस टू वाई पहले से इक्वल टू सेवन, ठीक है। तो फिफ्टीन वाई में से टू वाई घटाएंगे तो थर्टीन वाई हो जाएगा, सेवन पहले से था लिख दिए, प्लस में ट्वेल्व इधर माइनस हो जाएगा, माइनस करेंगे तो क्या आएगा माइनस फाइव होगा। अब ये क्या है थर्टीन मल्टीप्लाई में इधर जाके डिवाइड हो जाएगा minus five divided by thirteen. अब एक वाई का वैल्यू निकल गया तो लिखेंगे putting the value of putting the value of y putting the value of y in equation third, y का वैल्यू क्या करेंगे थर्ड वाले इक्वेशन में रखेंगे। थर्ड वाला इक्वेशन क्या है, x equal to four plus five y equal divided by three है तो four plus five into y के जगह पे क्या हो जाएगा हमारा? Minus five divided by thirteen, ये लिख लेंगे। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, फोर है तो फोर लिख लिए, फाइव फाइव जा twenty five divided by thirteen है लिख लेंगे। अब इसका क्या करेंगे, ये इतना का ऊपर वाले को देखें तो ये एलसीएम निकाल के सोल्व कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, थर्टीन फोर जा fifty two minus twenty five divided by क्या हो गया, ये थर्टीन थ्री तो नीचे है ही और ये आपका नीचे मल्टीप्लाई हो जाता है, ठीक है। इसको सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, तो फिफ्टी टू में से ट्वेंटी फाइव माइनस करेंगे आएगा ट्वेंटी सेवन और divided by thirteen, three multiply thirteen है तो ये थ्री से कैंसिल हो जाएगा, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन हो गया, nine divided by thirteen, x का वैल्यू निकल गया। तो लिख सकते हैं hence x equal to nine divided by thirteen and y equal to minus five divided by thirteen, ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसका क्वेश्चन नंबर अब फोर सोल्व करते हैं, बहुत ईजी है। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है कि x by two plus two y divided by three equal to minus one है and x minus y by three equal to three है। तो फर्स्ट वाले इक्वेशन लेकर चले तो क्या है आपका बाई एलिमिनेशन मेथड से सोल्व करना है और साथ साथ इसी क्वेश्चन को बाई सब्सटीट्यूशन मेथड से सोल्व करना है, ठीक है। तो सबसे पहले एलिमिनेशन से सोल्व करना है तो कर लेते हैं। क्या है equation, x x divided by two plus two y divided by three equal to minus one है। तो इसका एलसीएम निकालेंगे तो सिक्स हो जाएगा और सिक्स हो जाएगा, थ्री को एक्स में करेंगे मल्टीप्लाई थ्री एक्स हो गया, टू टू जा four y equal to minus one, minus one cross multiply किया जाए तो वन को इसमें करेंगे तो three x plus four y, six को माइनस वन में करेंगे तो माइनस सिक्स हो जाएगा, ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगा। सेकेंड वाला क्या है, x minus y divided by three equal to three है, इसके नीचे वन छिपा हुआ है तो वन और थ्री का एलसीएम क्या हो जाएगा थ्री, और थ्री को एक्स में करेंगे मल्टीप्लाई तो थ्री एक्स, वन को वाई में करेंगे तो one y that is y लिखते हैं, ठीक है। तो three x minus y divided by three equal to क्या है हमारा थ्री है। अब इसके नीचे वन हाइडन है तो वो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे यहाँ से, तो वन को three y three x minus y में करेंगे तो थ्री एक्स माइनस वाई, और थ्री को थ्री में करेंगे थ्री थ्री जा नाइन, ये हमारा इक्वेशन सेकेंड हो गया। अब मिले यहाँ से एलिमिन एलिमिनेशन मेथड से क्या करेंगे हम लोग कि इस वाले इक्वेशन में देखें और इस वाले इक्वेशन में देखें, एक्स वाला टर्म हमारा इक्वल है यहाँ पे, ठीक है। तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, सीधे क्या करेंगे, दोनों का साइन इक्वल है तो माइनस कर लेंगे, from equation first minus equation second. दोनों इक्वेशन को जब हम माइनस करेंगे तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं क्या, दोनों इक्वेशन का माइनस करते हैं तो फर्स्ट वाला हमारा इक्वेशन क्या था, three x plus four y equal to minus six था, और सेकेंड वाला क्या था, three x minus y equal to nine था। तो माइनस करेंगे तो सबका साइन चेंज होगा, ये प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस, इससे ये कैंसिल हो जाएगा फोर वाई और ये प्लस में अब हो गया वाई, तो फाइव वाई और माइनस सिक्स माइनस नाइन तो माइनस फिफ्टीन, डिवाइड कर देंगे फाइव से तो कैंसिल होगा, थ्री फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो ये वाई इक्वल टू हो गया माइनस थ्री। अब क्या करेंगे, putting the value of y, y का वैल्यू आ गया तो इसको हम लोग क्या करते हैं, इक्वेशन वन में अगर रखें तो इक्वेशन वन है three x plus four y equal to minus six है, तो three x plus four into y के जगह पे वाई का वैल्यू हम माइनस थ्री रख लेंगे, ठीक है, इक्वल टू माइनस सिक्स हो गया। तो थ्री एक्स फोर को माइनस थ्री में करेंगे मल्टीप्लाई तो माइनस ट्वेल्व हो गया, इक्वल टू माइनस सिक्स है, तो थ्री एक्स है तो लिख लिए थ्री एक्स माइनस सिक्स था जैसे वैसे हमने लिख लिया, माइनस में ट्वेल्व इधर जाके प्लस हो जाएगा, ट्वेल्व में से सिक्स माइनस करेंगे तो क्या आएगा, सिक्स हो जाएगा, यानी कि three x equal to six हुआ, थ्री मल्टीप्लाई में है तो इधर जाके डिवाइड होगा, तो six divided by three, three two जा क्या हो जाएगा सिक्स, एक्स का वैल्यू टू आ गया, तो लिख सकते हैं hence x equal to two and y equal to minus three, ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा। अब इसी क्वेश्चन को क्या करना है, सब्स्टिट्यूशन मेथड से सोल्व करना है। तो फर्स्ट इक्वेशन क्या है, three x plus four y equal to minus six, second equation है three x minus y equal to nine. अब लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, फर्स्ट पहला इक्वेशन से लेकर चलेंगे तो क्या होगा, three x plus four y equal to minus six हो गया। अब ये वाई वाला टर्म यहाँ पे लिखते हैं तो फोर वाई माइनस सिक्स जैसे था वैसे लिख दिए, प्लस में थ्री एक्स इधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस में थ्री एक्स हो जाएगा, ये मल्टीप्लाई में है तो इधर जाके अब डिवाइड हो जाएगा, इतना का टोटल डिवाइड क्या हो जाएगा फोर, तो इतना डिवाइडेड बाई क्या हो गया फोर, इक्वेशन थर्ड हो गया। अब यहाँ से हमारा क्या निकल गया, y का वैल्यू निकल गया, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं putting the value of y, putting the value of y in equation second, first से निकला अब सेकेंड में रखेंगे, तो सेकेंड वाला इक्वेशन क्या है, three x minus y equal to nine है, तो थ्री एक्स माइनस वाई के जगह पे ये वाई का वैल्यू ये जितना आया है यहाँ पे वाई के जगह पे रख देंगे, तो क्या है minus six minus three x divided by four हो गया। तो यहाँ से लिख सकते हैं थ्री एक्स माइनस साइन हम अंदर रखेंगे तो ये सब क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो ये माइनस है तो प्लस हो गया, माइनस है तो ये प्लस हो गया, या कॉमन भी लेंगे तो ये माइनस माइनस ये क्या हो जाएगा, प्लस बना देगा, और ये टोटल कॉमन ले लिए तो ये प्लस हो गया। तो यहाँ से हम एलसीएम निकालते हैं तो क्या हो जाएगा, थ्री थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व एक्स हो गया और वन को इसमें करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई तो six plus three, six plus three x हो जाएगा, डिवाइडेड बाई क्या है, एलसीएम हमारा फोर हो जाएगा। अब यहाँ से ट्वेल्व एक्स और plus three x fifteen x हो गया, प्लस सिक्स है तो प्लस सिक्स लिख लेंगे। अब इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है। Fifteen x equal to, fifteen x equal to क्या है पहले से थर्टी सिक्स है, प्लस सिक्स इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो फिफ्टीन एक्स इक्वल टू क्या हो गया, थर्टी हो गया। तो फिफ्टीन मल्टीप्लाई में है तो इधर जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, तो thirty divided by fifteen, fifteen two जा क्या हो जाएगा थर्टी। एक्स का वैल्यू क्या हो गया टू निकल गया। अब क्या करेंगे, एक्स का वैल्यू निकल गया तो लिखेंगे putting the value of x in equation third. Third वाला हमारा इक्वेशन ये है, इसमें हम लोग एक्स का वैल्यू रखेंगे तो इक्वेशन थर्ड हमारा लिख लेंगे y equal to minus six minus three into x के जगह पे, एक्स के जगह पे एक्स का वैल्यू क्या है टू है, तो एक्स के जगह पे हम लोग थ्री इंटू एक्स है ना, तो एक्स के जगह पे क्या करेंगे एक्स का वैल्यू टू रख लेंगे, तो थ्री टू जा क्या हो जाएगा सिक्स, माइनस सिक्स और माइनस सिक्स क्या हो गया माइनस ट्वेल्व, फोर जैसे था वैसे लिखते आ रहे हैं, फोर से डिवाइड करेंगे तो फोर थ्री जा, फोर थ्री जा क्या हो जाएगा ट्वेल्व, तो माइनस थ्री हो गया, तो लिख सकते हैं हेंस एक्स का वैल्यू टू और वाई का वैल्यू माइनस थ्री, ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर हो गया। इस तरह से इसको हम लोग सोल्व कर लेते हैं।